हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चे शुरुआत करते हैं। चलो ठीक है, <clears throat> आ जाइए सब लोग। Radhe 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 Radhe, good morning good morning, सभी लोग आ जाओ। चलो बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। चलिए बच्चे अब हम लोग शुरुआत करते हैं, मतलब कल से आगे। कल हमने 16 क्वेश्चंस देख लिए थे इस पीडीएफ के, 17 मैंने बोला था इसको घर से करके देखना, और सबने ये क्वेश्चन उम्मीद है कर लिया भी होगा, है ना बच्चों? क्योंकि इसका हमें एमआरपी बताना था, और एमआरपी जब लाना होता है सीपी से तो हम बड़ा मूल्य ला रहे होते हैं, और बड़ा कैसे करते हैं बेटा? 10% लाभ का मतलब होता है 100 की चीज 110 में दे देना, और 5% कमीशन का मतलब होता है 100 की चीज 95 में ले लेना, है ना बच्चों? अब इसको अगर बड़ा करना है तो बच्चा इसको 110 अपॉन 100 करूंगा, और उसको भी और बड़ा करना है तो बेटा 100 अपॉन 95 करूंगा। 100 से 100 कट जाएगा, 95 से 95, सीधा सीधा उत्तर 110 आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, ये लीजिए। क्या एक और क्वेश्चन आप लोग देख पाएंगे? क्या ये भी वही चीज है? बिल्कुल एमआरपी आपको दे रखा है, ये आपको बट्टा दे दिया, ये इतना परसेंट लाभ कमा लिया, और आपसे पूछा कितने में खरीदा होगा। सीपी तो बेटा छोटा आता है, छोटा कैसे करें आपको भी मालूम है कि 10% बट्टा है तो 100 की चीज 90 में जा रही है, और भाई 26% लाभ कमाता है, 100 की चीज 126 में जा रही है, है ना बच्चों? अब हमें ये एमआरपी दिया है बेटा, सीपी तो उससे बहुत कम आएगा, सीपी तो लागत होती है, लागत तो कम आती है, ये तो प्रिंट रेट तो ज्यादा होता है ना बच्चों। तो कुल मिलाकर के हमें ये बहुत छोटा करना होगा, और छोटा कैसे करें बच्चों, इन दोनों की हेल्प से, यानी 100 की गुणा और 126 का भाग, और यहां भी अगर छोटा करूं तो 90 की गुणा और 100 का भाग, ये आ गया न्यूनतम, इससे छोटा ये नहीं हो सकता, अर्थात यही सीपी होगा। और अब मैं काटूं 18 से 5 बार, 18 से 7 बार, 7 से 40 बार, 40 पंजे 200। ठीक है बच्चों, बड़ा सिंपल सा वे मैंने आपको बता दिया है, बहुत ही आराम से अब आप इन सब के उत्तर कर रहे होंगे। अब बच्चों ये देखिए, इसमें ना इसमें ना सीपी दिया है ना एमआरपी दिया है, आपको उन दोनों का रेशो पता करना है, सीपी और एमआरपी का रेशो पता करना है बच्चों। ठीक है सर जी, स्लो बेटा, स्लो इसलिए नहीं क्योंकि उस तरह के 6-7 सवाल करा दिए सेम टू सेम, तो वो कल का ही शो था, अब तक कोई नया शो नहीं दिखा रहा हूं। ठीक है बच्चों, चलो अब मैं जस्ट आगे चलता हूं, अब देखना मेरी स्पीड अब बहुत स्लो रहेगी। भाई मेरे ऊपर कोई वीडियो बनाए तो इसमें मुरा, मेरा बुरा कहाँ हुआ यार, हम लोग फेमस हो रहे हैं, कम बात है, हद हो रही है यार। चलो, एक दुकानदार किसी पुस्तक के, मतलब यार हमारे ऊपर बोलने का किसी के पास टाइम है, ये थोड़ी बात नहीं है। एक दुकानदार किसी पुस्तक के Ankit मूल्य पर 10% की छूट के साथ पुस्तक को बेचने पर 12% का लाभ अर्जित करता है, तो पुस्तक के क्रय मूल्य तथा उस पर Ankit मूल्य में अनुपात बताओ। उस पर Ankit मूल्य में अनुपात बताओ बच्चों। तो ये देखिए, अगर हम लोग देखेंगे तो ये क्रय मूल्य है, ये Ankit मूल्य है बच्चों, इन दोनों का रेशियो बताना है आपको। अब अगर हम 100 कोई से एक को 100 मान लें तो दूसरा बेटा अपने आप आ जाएगा। कैसे आ जाएगा सर? बेटा अभी तो निकालें, अगर आपको क्रय दिया है तो आप Ankit मूल्य कैसे निकालते हैं, बड़ा करते जाओ। और अगर, अगर बच्चों Ankit मूल्य दिया है और आपको क्रय निकालना है तो छोटा करते जाओ। तो आप कोई से एक को 100 मान लीजिए। साउंड नहीं आ रही है बेटा, साउंड तो बहुत अच्छी आ रही है, आप पता नहीं क्या कर रहे हो, और माइक को मुंह में दे लेता हूं, अब तो आ रही है। चलो बच्चों, तो ये देखो, कोई से एक को आप 100 मान लीजिए, या तो क्रय को या Ankit को। बेटा पिछले सवालों में कोई सी एक चीज देता था, यहां नहीं दिया तो और अच्छी बात है। क्यों अच्छी बात है? क्योंकि बच्चे हमें अब आजादी है कुछ भी मानने को, आप 100 की जगह 50 भी मान सकते हो, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। चलिए बच्चे, अगर मैं क्रय 100 मान लूं और एमआरपी निकालूं, एमआरपी निकालूं बेटा, चलो 100 गुणा 12% लाभ है तो 100 की चीज 112 में, 10% की छूट है तो 100 की चीज 90 में। बेटा जब क्रय दिया है, एमआरपी हम लोगों को निकालना है तो बड़ा मूल्य लाना होगा। खुद बताओ, अगर मैंने क्रय को 100 माना है और मैं एमआरपी लाने की कोशिश कर रहा हूं, Ankit मूल्य, तो वो तो बहुत बड़ा होगा 100 से, तो वो 100 से कितना बड़ा होगा? बड़ा कर दीजिए ना बच्चों, 112 बटे 100, और बड़ा कर दीजिए 100 बटे 90। बहुत सही बच्चों, 100 से 100 कर दिया, 0 से 0, 3 से 3 बार, 3 से नहीं, तीन से तो नहीं कटेगा यार, ये मैंने क्या कर दिया, चलो कोई बात नहीं, इनको नहीं काट सकते तो और क्या काट सकते हैं यार, ये नौ ही रहने दीजिए, एक सौ बारह ये कटे नहीं है, ग्यारह सौ बीस ऊपर है और नीचे नौ है बच्चा, यही है ना, यही है ना एमआरपी बच्चे, बिल्कुल यही है। अब ये किसी से कट नहीं सकते बच्चों, और हमें क्या चाहिए, सीपी का और एमआरपी का रेशो चाहिए, रेशो तो निकल जाएगा। सीपी हंड्रेड माना था, एमआरपी कितना आया, ग्यारह सौ बीस बटे नौ आया बच्चों, यही आया कि नहीं, बस इतनी बात हाँ कर दो। अब अगर अपॉन में वन तिरछी गुणा अगर दोनों की कर दूंगा तो बेटा क्या होता है, जब भी ऐसे आ जाए रेशो तो तिरछी गुणा से सिंपल रेशो बनाते हैं, है ना बच्चों। तो नौ सौ ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ बीस, जीरो से जीरो काट दिया, और कितने से काट सकते हैं इन दोनों को, और इन दोनों को कितने से काट सकते हैं बेटा, दो से ही मेरे को नजर आ रहा है, पैंतालीस बार और दो से छप्पन बार, पैंतालीस छप्पन ये आपका आंसर होगा, पैंतालीस छप्पन ये आपका आंसर हो जाएगा बच्चे। देख लीजिए कितना सिंपल वे है इस सवाल को करने का, है ना, कितना सिंपल। आप चाहो तो अंकित मूल्य को भी सौ मान सकते थे, फिर क्रय मूल्य लाते तो हम छोटा करते चले जाते बच्चों, तब भी उत्तर ऐसे ही आता। क्या और कोई तरीका नहीं है इन सवालों को बेटा, इससे बेस्ट और क्या मिलेगा आपको, ठीक है, इससे बेस्ट तो आपको कोई और तरीका मिलेगा ही नहीं इन सवालों का, आप पता नहीं कौन से तरीके ढूंढते रहते हैं। चलो बच्चों ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और देखते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम सवाल, आपको और प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको लगता है मुझे समझ में कम आया है तो प्लीज ये सवाल अपने आप कर डालो, आपको खुद पता लग जाएगी कि मैं बहुत अच्छा समझ रहा हूं। क्रय को सौ मानते हैं, ज्यादातर तो हम बच्चे क्रय को ही सौ मानते हैं, यानी सीपी को ही सौ मानते हैं। और ये कितना आ जाएगा बेटा, ये ही तो पता करना है। अगर ये मिल गया, मुद्रित मतलब प्रिंट रेट, अंग्रेजी में मुद्रित को प्रिंट कहते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए <clears throat> अब बच्चे आगे अगर हम क्या बोले, आगे एमआरपी अगर मैं निकालूंगा तो हंड्रेड इंटू देखना बीस परसेंट लाभ को हम सौ एक सौ बीस कहते हैं और दस परसेंट छूट को हम सौ नब्बे कहते हैं। इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना बच्चों। अब मुझे एमआरपी लेकर के आना है, मुझे एमआरपी लेकर के आना है क्योंकि मुझे सीपी तो पता ही है। अब एमआरपी तो बच्चा बड़ा होता है, बड़ा होगा कि नहीं सीपी से, तो बड़ा कैसे करें बच्चों इसको, इन दोनों की हेल्प से। तो भाई ये एक सौ बीस बटे सौ हो जाएगा, बड़ा हो गया। ये भी सौ बटे नब्बे हो जाएगा, बड़ा हो गया। बहुत सही बच्चों, बहुत सही। अब मैं इनको काटूं, जीरो से जीरो, तीन से चार बार, तीन से तीन बार, ये चार सौ बटे तीन आया। क्या एमआरपी चार सौ बटे तीन आया, मुद्रित मूल्य चार सौ बटे तीन आया। और मुझे क्या चाहिए, सीपी का और एमआरपी का यानी मुद्रित मूल्य का अनुपात चाहिए। तो सीपी तो मैंने हंड्रेड माना था और एमआरपी फोर हंड्रेड अपॉन थ्री आ गया बच्चे। अब इनकी कैसे रेशो निकालें, तिरछी गुणा कर डालो, ये तीन सौ हो जाएगा, वो चार सौ हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, रेशो क्या आ गया बच्चा, तीन अनुपात चार। कितना अच्छा सा और कितना प्यारा सा सवाल था, कितने आसानी से बच्चे उत्तर आ गया आप सब लोगों का, तीन चार। बहुत ही आसान है ना बच्चों। ठीक है बच्चों, <clears throat> ये रहा, बहुत सही बच्चों, बहुत सही, आप सबके उत्तर आ रहे हैं, बहुत गजब के आप सबके उत्तर हैं, मैं देख पा रहा हूं, सही है। आज सर ऐप में बहुत ही प्रॉब्लम कर रहा है सर। शालिनी यादव, आप एक काम कर सकते हो, रीस्टार्ट कर लीजिए फोन को, अगर ऐसी कोई दिक्कत आ रही है रीस्टार्ट करिए, आप एकदम से सही कर जाएंगे। ठीक है, ऐसा कुछ बच्चों के ऐप में दिक्कत आई है तो वो रीस्टार्ट करवाने से सही हो गया। चलिए, बहुत बारे ना इसमें भी कैशे बन जाते हैं फोन में लगातार मेमोरी में, तो वो स्लो हो जाता है, तो आप रीस्टार्ट से उन सब चीज़ों को ख़त्म कर सकते हो। चलो कभी-कभी कर ले करो रीस्टार्ट भी, फ़ोन स्विच ऑफ करने को मन ही नहीं करता आपका। पहले फ़ोन स्विच ऑफ होते रहते थे तो बड़े अच्छे चलते थे, अब कोई करता ही नहीं स्विच ऑफ। चलो बच्चों, सौ कैसे जो तिरछी गुना करते हैं, सॉरी दूसरा सौ कैसे जो तिरछी गुना करते हैं, दूसरे सौ बेटा एक तो सीपी माना था ना हमने हंड्रेड, एक तो शुरुआत में ही सौ माना था ना, और जो एमआरपी आया वो चार सौ बटे तीन। तो एक को तो आपको मानना पड़ेगा क्योंकि सवाल में या तो आ जाए दिया हुआ कि कितना है सीपी, नहीं आया तो आप सौ मान लो। ठीक है, पिछले वाले सवालों में सब में सौ दिया हुआ था। चलिए बच्चे, इसलिए और कोई बात सर, अगर सीपी निकालते तो बेटा एमआरपी फिर सौ मान लेना, एमआरपी सौ मान लेना, जैसे हमने एक सौ बीस ऊपर किया फिर आप सौ ऊपर एक सौ बीस नीचे, क्योंकि हम छोटा कर रहे हैं फिर चीजों को। ठीक है, सौ और हमने अभी किया था सौ ऊपर नब-, नब्बे नीचे, तो फिर कर देना नब्बे ऊपर सौ नीचे, मतलब जस्ट छोटा करना है तो छोटे की गुणा करो, ये मैंने बोला है।
अच्छा ये सवाल वर्कशीट में था तो चलो बहुत अच्छी बात है, अब पता चल जाएगा आपको। एक डिनर सेट का अंकित मूल्य, क्योंकि वर्कशीट बच्चों मैं नहीं बनाता, वर्कशीट दूसरे टीचर बनाते हैं, दीपक सर। और सबसे अच्छी बात है कि आपको दोनों टीचर्स का तालमेल मिलता है, तो और अच्छी बात है कि मैंने पढ़ाया और वर्कशीट उन्होंने बनाई, तो बच्चों गजब की बात हो जाती है ना, दो टीचर्स का निचोड़ आपको मिल रहा है। चलो <clears throat> गुरुजी आप तो डाकू निकले <laughs> भाई क्या बात है। ओके डाकू बाबा सुमित, नाम भी तो देखो इसका, डाकू कहने वाले का बाबा सुमित। चलो बढ़िया, ऐसे ही प्यार बनाए रखो। डाकू डाकू का नहीं, ब्लॉक नहीं यार, ब्लॉक क्यों, ये प्यार में कहते हैं बालक। एक डिनर सेट का अंकित मूल्य पंद्रह सौ रुपए है। एक ग्राहक इसके लिए ग्यारह सौ तिहत्तर का भुगतान करता है। यदि ग्राहक क्रमागत दो छूट प्राप्त करता है तथा पहली छूट की दर पंद्रह परसेंट है, पहली छूट की दर पंद्रह परसेंट है, तो दूसरी छूट की दर क्या होगी? बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही जबरदस्त सा और बहुत ही आसान सा सवाल आप लोगों की सेवा में है। बच्चों पंद्रह सौ रुपए की चीज हमें फाइनली, हमें फाइनली कितने में मिल रही है? ग्यारह सौ रुपए में। लेकिन इस बीच में दो Discount दिए गए, ग्यारह सौ तिहत्तर रुपए में तो मिल गई, पंद्रह सौ की चीज ग्यारह सौ तिहत्तर में तो मिल गई, लेकिन इस बीच दो Discount दिए गए। कैसे? ग्राहक को क्रमागत दो छूट, पहली छूट पंद्रह परसेंट की और दूसरी छूट, दूसरी छूट तो आपको बतानी है बेटा। जब पंद्रह परसेंट की छूट दे के बेचोगे तो यहां सेलिंग प्राइस कुछ आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। तो मैं ये पहले ये वाला प्राइस निकाल लेता हूं, तो ये कितना आएगा बच्चे? ये पंद्रह सौ पर अगर पंद्रह परसेंट की छूट दोगे तो चीज पिचासी बटे सौ की रह जाएगी कि नहीं? खुद बताओ, इतने की रह जाएगी, क्योंकि पंद्रह परसेंट तो छूट में गया, तो पिचासी परसेंट ही तो कीमत बची उसकी। जी हाँ, तो भाई पंद्रह पांच पिछहत्तर, तो मैं यहां ये लिख देता हूं पंद्रह पांच पिछहत्तर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और सात एक सौ सत्ताईस, यानी चीज जो है पंद्रह सौ से बारह सौ पिछहत्तर रुपए की रह गई ये मात्र। यही मतलब है ना बच्चों, पंद्रह परसेंट की छूट दूंगा पहली छूट तो इतने में मिलनी चाहिए थी, लेकिन वस्तु तो इतने में मिल रही है बच्चों, फाइनल तो इतने में मिल रही है। इसका मतलब बच्चों उसने खुद बोला है कि एक ही छूट नहीं है, दूसरी भी छूट है। तो भाई यहां कितने परसेंट की छूट दें बेटा? इस रेट पर छूट देनी है अब आपको, तो ये इतने में मिल जाए तो कितने परसेंट हानि या छूट कैसे निकालते हैं बच्चों? आपको याद है कल ही तो किए हैं ऐसे सवाल, कितना रुपया डल रहा है और इतने रुपए में बेचनी है, तो भाई ये कितने रुपए की छूट है? एक सौ दो रुपए की छूट है।
102 की है कि नहीं है? अब बच्चों किस पर दी है छूट, इस पर, इस पर या इस पर? बेटा इस पर दी है, 1275 पर देखनी है ना, ये तो ले आया इतना। अब कोई कहता है जी और दो Discount, क्रमागत का मतलब है कि अब इस पर, और एक और क्रमागत दे फिर इस पर, तो इस तरह से होती है वो। अब भाई मैं देखूं तो ये गुणा 100 हो जाएगा बच्चे, परसेंट छूट आ जाएगी। अब मैं यहां और क्या काट सकता हूं, 25 चौका 100, 25 पंजे 125, 25 एकम 25, 51 दूनी होते हैं बच्चे ये, तो 4 दूनी 8% छूट कितने प्यार में आ रही है बच्चों, देखो तो सही कितना मजेदार क्वेश्चन है, कितना आसान सवाल है, बहुत ही आसान, बहुत ही जबरदस्त बेटा। इतना सा सवाल इतने स-, इतने प्यार से समझ में आ रहा है आपको, है ना। सर मेरे कमेंट की जवाब क्यों नहीं देते? बेटा ऐसा करो, सवाल जवाब जो है ना संडे में पूछे करो, उस दिन मैं अब आपके सामने हाजिर होने तो लगा। अब मैं सवाल का जवाब देता रहूं या सवाल करवाता रहूं, यूं बताओ। एक दिन फिर तुम्हें क्या लगाओगे, गुरु जी आप तो पढ़ाते ही ना हो, बालकों से बात ही करे जाओ। 1275 समझ नहीं आया बेटा, 1275 कह रहा है बच्चा समझ नहीं आया। हाँ ऐसे पूछे करो कहां से समझ नहीं आया। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि यार ये समझ में नहीं आया, तो मैं बहुत अच्छे से पकड़ गया आपकी बात, आप कहाँ अटक रहे हैं। तो देखो ये है फाइनली 1173 मिल रही, लेकिन दो छूट है उससे पहले, एक छूट यहां एक यहां है। तो बेटा पहली जो छूट है उसने बोला पहली छूट 15% की दर से, तो भाई 15% छूट दे दो इस पे, या तो आप इसका 15% निकालो और उसको इसमें से घटा दो, या सीधा घटाने से बचना है तो 1500 की चीज को 15% अगर छूट दोगे तो छूट का मतलब होता है बेटा 100 की चीज 85 में बेच दी। अब छूट पे दे रहे हो तो चीज कम की तो जाएगी, 85 बटे 100 की, तो चीज इतने की हो जाएगी, इसलिए आया ये 1275। अब गुणा कर लो, ये है बच्चे 1275। अब 1275 की चीज को इतने में देना है तो कितनी छूट है? इतना सा सवाल है यार, इतना सा सवाल है भाई, इतना सा। चलो आ जाओ आगे। ये एक और सवाल, बड़ा ही अच्छा सवाल आपके सामने है बच्चों, एक बार और समझते हैं इसको, जरा ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा बच्चों, क्लियर? हाँ, 102 कहां से आया? कौन सा 102? 102, 102 काट के आया था। 102 बेटा डिफरेंस 1175 का और उसका वो 1173 और 1275 का डिफरेंस बेटा छूट। आप खुद देखो ये 1275 की चीज है, मुझे 1173 में देनी है, तो कितनी छूट दी? 1275 डल रहा है, 1173 में देनी है, तो कितनी छूट दूं इसको? ये है 102।
ठीक है, और बताओ, पूछे करो ऐसे बेटा, अगर आप मेरे पेन के साथ सुनोगे ना सारी बातों को तो ये कभी कोई बात पूछनी नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं हर बात को बोलता हूँ भैया ये क्यों आया, ये क्यों आया, ठीक है। हर बात को आप क्या करते हो, आप शुरुआत में तो अपना पेन चलाते रहते हो, तब मैं बहुत आगे निकल जाता हूं, फिर आप बोर्ड पे देख के उतारते हो कि यार ये कैसे, फिर न्यू सोचते हो, पूछते हैं, रिपीट, ये वो, पता नहीं क्या क्या बोलते हो फिर आप, है ना। दूसरा तरीका बेटा हर सवाल में नहीं होता, हर सवाल में नहीं होता, ठीक है। चलो अब आप हर चीज का दूसरा तरीका थोड़ी हो बालको, हर चीज का दूसरा तरीका नहीं होता, ठीक है। हाँ, भर्ती होने के तो होते हैं दो तरीके, एक तो मेहनत से, दूसरा आजकल जुगाड़ से। भाई जुगाड़ वाला तो पता नहीं कैसे होते हैं, पर हाँ मेहनत से जरूर हो जाते हैं, इतना तो पता है हमें, ठीक है। लेकिन बच्चों जुगाड़ उगाड़ के चक्कर में मत पड़े करो, मतलब कहने का ये है कि आप तरीके से चलोगे तो बहुत आगे निकलोगे, बहुत आगे। हर चीज का जुगाड़ ढूंढना ठीक नहीं है। चलो बच्चों करें आगे चले। तो एक खुदरा व्यापारी को थोक विक्रेता से एक घड़ी के Ankit मूल्य पर 10% की छूट मिली। बेटा खुदरा व्यापारी को थोक विक्रेता से घड़ी के Ankit मूल्य पर छूट मिली। बेटा Ankit मूल्य हमें पता नहीं है कितना है, तो क्यों ना मैं Ankit मूल्य को 100 मान लूं। तो ऐसे सवालों में बेटा जहां कुछ भी ना पता हो रेट वेट, तो वहां मैं कोशिश करता हूं कि क्यों ना मैं 100 मान के करके कोशिश करूं, कोशिश ही तो करनी है मेरे को। तो मैंने सोचा कि 100 रुपए में घड़ी का Ankit मूल्य मान लेता हूं, प्रिंट रेट मान लेता हूं, 10% की छूट मिली। बेटा छूट तो हमेशा Ankit मूल्य पे मिलती है, तो भैया सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, ये हो गया विक्रय मूल्य। जो छूट मिलती है ना बेटा, तो दुकानदार के सापेक्ष देखो, अगर दुकानदार ने इस पर 10% छूट दी है ना, तो इसका मतलब 90 रुपए में बेची होगी। भाई देखो 100 रुपए अगर मैंने Ankit मूल्य माना, 10% की छूट दुकानदार ने दे दी तो 90 रुपए में बेची। चलो अब ये इसका मतलब है तो 10% उसने वह Ankit मूल्य पर बेच दी, तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ। बेटा एक लाइन कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दी है उसने, यदि वह उसने Ankit मूल्य पर बेच दी तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ। बेटा जब तक लाभ नहीं बता सकते जब तक हमें खरीद मूल्य नहीं पता होगा, तो खरीद मूल्य जब तक वो नहीं बताएगा कितने का प्रॉफिट हुआ है तब या नुकसान हुआ है, तब तक तो हम खरीद मूल्य पे जा ही नहीं सकते। बेटा ये तो सवाल अधूरा है, निश्चित रूप से ये सवाल तो अधूरा है भाई। तो मैं अब आपको इसका पूरा दिखाता हूं कि क्या हो सकता है। मैं इसका ढूंढ के कोशिश करता हूं, यार मैंने क्या भेजा था, इसने क्या छाप दिया। हम्म, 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 हम्म। एक मिनट बच्चों, क्योंकि यहाँ ना जब तक आपका क्या नहीं मिलेगा, जब तक आपका, जब तक आपका लाभ या हानि नहीं बताएगा तब तक सीपी पे जा ही नहीं सकते, तब तक बेटा सीपी पे नहीं पहुंचा जा सकता। वो ही देखने जा रहा हूं मैं। हम्म, हम्म, हम्म। ऐसे पाएंगे भी तो नहीं ना सवाल। और ग्यारह, ओहो, अरे पाजा, हम्म, मिला तो, मिला तो। आ, ठीक, इसने ना बच्चा, अब मैं इसको सोर्स से देखता हूँ जहाँ से, क्योंकि सवाल तो उसने सही टाइप किया है बट हो सकता है जहाँ से लिया है वहीं गलत दिया हो। मैं वहाँ से देख लेता हूँ, जिस भी बुक से उठाया है, कहाँ से उठाया है, कहीं तो गड़बड़ हुई है सवाल में। लाइव चेक कर रहा हूँ उसके लिए बच्चा सॉरी, पहले देख लेना चाहिए था मुझे, बट मैंने लाइव देखने में थोड़ा ज़्यादा मज़ा आता है। हाँ, हम्म, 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 हम्म।
चलो बच्चों, इसने ना गलत दिया है हर जगह। थोक विक्रेता से एक घड़ी का Ankit मूल्य इतने पर छूट मिली और Ankit मूल्य पर बेच दी। मतलब ये ये कहना चाह रहा है, सीधी बात तो ये है बच्चों कि सौ रुपए में एक दुकानदार सौ रुपए एमआरपी था, नब्बे रुपए में लाया और उसने नब्बे रुपए में जो दुकानदार खरीद के लाया है ना, उसने इसको इतने में ही बेच डाला। मतलब जो इतने में खरीद के लाया है, ये खरीद मान ली है। हालांकि छूट जब भी दी जाती है तो बच्चा जिस दुकानदार ने छूट दी है उसका वो सेलिंग प्राइस है, लेकिन इसने क्या किया है कि जो दुकानदार एक से दूसरा लाया है तो जिस दुकानदार ने बेची है उसके लिए तो ये सेलिंग प्राइस है, पर जिसने खरीदी है हम उसकी बात कर रहे हैं तो उसके लिए तो ये सीपी भी तो बन जाएगा। ऐसे उसने माना है कि उसके लिए तो ये सीपी भी बन जाएगा। अब इस सीपी को अगर इस खरीद, इस चीज को अगर सौ में बेच दें तो कितने परसेंट का, यानी Ankit मूल्य पर ही बेच दें तो कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा। बच्चे सवाल की लैंग्वेज परफेक्ट तो नहीं है, पर कोई बात नहीं, जैसा उसने दिया है हम वैसे अगर करेंगे तो इसको, इसको बस ऐसे कर सकते हैं कि अगर दस रुपए का लाभ हुआ और नब्बे में खरीदी थी और गुणा सौ, तो उससे ना ये परफेक्ट सवाल नहीं है, पर बच्चों हम इसको बस जबरदस्ती उत्तर लेके आ रहे हैं। ये रहा ग्यारह से ही एक बटे नौ, बस। ठीक है बच्चों, और इसमें कर भी नहीं सकते इससे ज्यादा, जिस तरह से सवाल को दिया है उसने, जिस तरह से पेश किया है। चलो छोड़ो, सारी बातों को भुला के अगले सवाल पे चलते हैं। चलो बच्चों, हैं क्या, कौन सा वाला हमारा? अच्छा हाँ बच्चों, यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी का जो कोर्स चाहते हैं बच्चे, वो पांच जुलाई से रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे। पांच जुलाई से ग्यारह जुलाई तक, पांच से पांच जुलाई से ग्यारह जुलाई तक बेटा वरदान बैच की बात कर रहा हूं मैं। वरदान बैच है हमारा किसके लिए? यूपी ट्रिपल एस सी के लिए, है ना बच्चों, पैट के लिए, यूपी ट्रिपल एस सी पैट के लिए। इसके पांच जुलाई से ग्यारह जुलाई तक रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे। बारह जुलाई से बच्चे क्लास स्टार्ट है, बारह जुलाई से क्लास। और इसमें बेटा मैथ्स और रीजनिंग मैं कराऊंगा एक दिन, मैं अल्टरनेट डेज पे, क्योंकि बहुत कम कोर्स है, पांच पांच नंबर के आते हैं। एक दिन मैथ्स एक दिन रीजनिंग, खुद मैं ही करा रहा हूं बच्चे, तो अल्टरनेट डेज पर चलेंगी मैथ एंड रीजनिंग। ठीक है बच्चों, तो ये कितना है इसकी कीमत वरदान बैच बेटा फोर डबल नाइन का है, क्योंकि ये बच्चा आपको नौकरी नहीं दिलाता, लेकिन ये नौकरी के द्वार खोलेगा। ठीक है, पैट जो एग्जाम है नौकरी नहीं है, क्योंकि इसके बाद एक मेन एग्जाम होगा, तो ये आपके नौकरी के द्वार खोलेगा। और बच्चों हम लेवल हर चीज का लेके चलेंगे ताकि आपके मेन एग्जाम में भी आपको कोई दिक्कत ना आए। और फोर डबल नाइन बेटा रजिस्ट्रेशन के लिए खास छूट आपके लिए कर रहे हैं, बीस परसेंट ऑफ जो शुरुआती बच्चे रजिस्ट्रेशन करेंगे, यानी ग्यारह जुलाई तक ये जो है बैच आपको तीन सौ निन्यानवे में ही और बल्कि अट्ठानवे में ही मिल जाएगा, बीस परसेंट ऑफ का मतलब। ठीक है, इतना तो आप जानते ही होंगे अब। तो भाई ये है पैट की जानकारी, अगर किसी को चाहिए तो सही है। ग्यारह जुलाई के बाद जो बारह जुलाई जब से क्लास स्टार्ट होंगी तो फिर आपकी फीस यही रहेगी बच्चों। चलो तो खूब सस्ता दिया है, बहुत दिया। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों, इतनी बहुत है। आगे देखें बच्चे, यदि किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट दी जाए तो बीस परसेंट लाभ होता है। यदि छूट बढ़ाकर बीस परसेंट कर दी जाए तो लाभ कितना होगा? दस परसेंट की छूट दी जाती है बेटा अंकित मूल्य पर, तो अगर अंकित मूल्य को हम हंड्रेड मान लें, हंड्रेड मान लें, दस परसेंट की छूट दी जाती है, तो भाई अगर दस परसेंट इस पे छूट दी तो वो सेलिंग प्राइस होता है बच्चे। मैंने बोला ना छूट के बाद हमेशा ही सेलिंग प्राइस आता है, पता नहीं पिछले सवाल ने क्या कर रखा था। और सेलिंग प्राइस जो आया है और फिर कहता है बीस परसेंट लाभ होता है बच्चा नब्बे में बेचने पर। भाई सेलिंग प्राइस क्या आया नब्बे, छूट देने के बाद बेचने पर खुद कह रहा है बीस परसेंट प्रॉफिट हुआ, लाभ हुआ। बच्चों ध्यान देना कि नब्बे में बेचने पर बीस परसेंट प्रॉफिट है तो अब सीपी लाया जा सकता है, क्योंकि बच्चों इसमें पता है कि नब्बे रुपए में बीस परसेंट तो हमारे प्रॉफिट के हैं, तो फिर इसकी लागत कितनी है, कम होगी या ज्यादा, खुद बताओ बेटा। नब्बे में बेच के इस पेन को मैंने बीस परसेंट प्रॉफिट कमाया, इसका मतलब क्या है कि पेन का सीपी कम रहा होगा। और भाई कितना कम रहा होगा वो कैसे निकालते हैं बेटा, बीस परसेंट लाभ है तो सौ एक सौ बीस ही करेंगे हमेशा, और आप कह रहे हो कम आएगा सीपी, क्योंकि लाभ में सीपी हमेशा कम होता है, इसलिए बेटा सौ बटे एक सौ बीस करेंगे, क्योंकि मैं सीपी लेके आ रहा हूं। और अब मैंने देखा बच्चों जीरो से जीरो, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, चार से पच्चीस बार, बेटा पिछहत्तर रुपया सीपी। क्या बात है भाई, क्या बात है, क्या सवाल है। फिर से समझो एक एक बात, क्योंकि अब सवाल तो उत्तर तो आ गया बच्चे।
उत्तर तो आ गया समझो, लेकिन मैं फिर से एक बात बता रहा हूं, ये तीन चीज आपकी निकालनी है इस सवाल में। तो पहली चीज क्या है बच्चों, एमआर। बेटा कल से नया चैप्टर शुरू होगा, जो बच्चे नए जुड़े हैं, जो बच्चे बीच में जुड़े हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कल से वीडियो कंटिन्यू करें। रेशियो एंड प्रोपोर्शन, बहुत सारे टीचर इस चैप्टर से भी शुरुआत करते हैं पढ़ाना, ठीक है, पूरे मैथ्स की शुरुआत रेशियो एंड प्रोपोर्शन से भी करते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन रेशियो प्रोपोर्शन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आप शुरू से क्लास लेते हैं तो। टोटल पांच छह पार्ट बनेंगे, वो आप सबको सब अटेंड करने होंगे, ठीक है। चलिए <clears throat> बेटा, अगर हम देखें सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस नब्बे रुपए में बेचने से बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। तो मैं पहले आपको ये समझाता हूं, एमआरपी बेटा हंड्रेड है, एमआरपी हंड्रेड है, सौ रुपए है। सेलिंग प्राइस कहता है कि कैसे आया है कि दस परसेंट की छूट दी है, इस एमआरपी पर छूट दी है। छूट किस पर मिलती है? कभी भी प्रिंट रेट पर। तो इस पर दस परसेंट की छूट देंगे तो बेटा नब्बे आया। लेकिन ये नब्बे क्या है? छूट के बाद कोई क्या दुकानदार ले जा भैया इस पर बीस परसेंट छूट ले जा, तो छूट देने का क्या मतलब है? उसे बेचना चाह रहा है। तो जो छूट के बाद जो मूल्य आता है बेटा वो होता है बेचने का मूल्य, इसलिए कहते हैं ये है सेलिंग प्राइस। और इतने में बेचकर खुद कह रहा है कि उसको छूट दी जाए तो बीस परसेंट लाभ होता है। छूट देके जो इतने में बेचा है इसका मतलब है ये बीस परसेंट प्रॉफिट हुआ। नब्बे में बेचने से बीस परसेंट प्रॉफिट हुआ। तो सीपी kaise nikalen बेटा? वैसे भी पता है हमें कि एमआरपी ये रहा, सीपी कैसे लाते, छोटा करते जाओ। एक लाइन में भी कर सकते थे कि सौ गुना दस परसेंट छूट छोटा करो जी नब्बे बटे सौ, बीस परसेंट लाभ है और छोटा करो जी सौ बटे एक सौ बीस, तो डायरेक्टली पिछहत्तर आ जाएगा। आप चेक कर लो, ये सीपी डायरेक्ट ऐसे भी आ जाएगा अगर आप चाहोगे तो। ठीक है बच्चों, चलिए क्लियर है बच्चों। अब कहता है कि यदि यह छूट बढ़ाकर, बेटा यहां तक तो सवाल हो गया, यहां तक हमारी तीनों चीज मिल गई, एक दो तीन, ठीक है। अब हमारा छूट बढ़ाकर बीस परसेंट कर दिया, मेन बात होती है सीपी, वो निकल गया हमारा। तो अगर छूट बढ़ाकर, तो छूट किस पे बढ़ाई जाएगी? सेकंड कंडीशन है बेटा, ये सेकंड कंडीशन है, छूट को बढ़ा दिया जाए, अर्थात छूट किस पे दी जाती है? जो प्रिंट रेट होता है, इसको बढ़ा के बीस परसेंट कर दो, यानी अब जो नया सेलिंग प्राइस है सेकंड कंडीशन में, इसको बीस परसेंट छूट कर दिया तो सेलिंग प्राइस बेटा अस्सी बनेगा। और सीपी तो हमारा फिक्स हो जाता है, जो भाई जितनी लागत आई वो थोड़ी ना बदलेगी।
आप अपना profit कम कर सकते हो, ज्यादा कर सकते हो, छूट बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, लेकिन सीपी तो फिक्स रहेगा ना बच्चों। जो इसमें लागत आई वो तो लागत तो सेम ही रहेगी ना, ठीक है। तो स-, इसको पिछहत्तर रुपए की चीज को अब अस्सी रुपए में बेच डाला, मतलब यही कह रहा है ना, इतने पे छूट दे दी तो इतने में बेचना पड़ेगा, इतनी छूट दी तो, तो सेलिंग प्राइस न्यू वाला ये हो जाएगा। अब बच्चे लाभ तो अब भी दिख रहा है, कितने रुपए का लाभ है, पांच रुपए का, पिछहत्तर की चीज अस्सी में बटे सीपी बेटा पिछहत्तर गुणा सौ, ये रहा आपका उत्तर। पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस चौका सौ, यानी बीस बटे तीन, छह सही दो बटे तीन परसेंट का profit. बेटा बड़ा नहीं है सवाल, सवाल समझने का ज्यादा है, सवाल बहुत छोटा है, ठीक है। तो बहुत छोटा सवाल है, बहुत छोटा, ठीक है। तो आप अगर देखो, आप अगर देखो एमआरपी सौ हमने अपने पास से माना, कहता है दस परसेंट की छूट दी जाए तो नब्बे रुपया में बेचना पड़ेगा, तो बीस परसेंट का profit होगा, खुद कह रहा है। तो बेटा इस profit को इस पे से हटा लूंगा तो चीज पिछहत्तर हमें पता चल जाएगी, profit हटाया तो सीपी पे पहुंच जाओगे। तो पिछहत्तर रुपए की खरीद है। अब कह रहा है कि छूट को बढ़ाकर बीस परसेंट कर दो, तो छूट तो बेटा इसी पे दी जाती है, तो इसका मतलब अब अस्सी में बेच डालो। अब अस्सी में बेच डालो, सीपी पिछहत्तर है तो कैसे निकालेंगे लाभ? तो जैसे आप शुरुआत से करते आ रहे हो वैसे ही करते चाहिए। सर बीस परसेंट समझ नहीं आया, कौन सा बीस परसेंट? बेटा खुद बोला है उसने, यहां दूसरी कंडीशन बना दी, यहां तक तो आपके तीन चीज निकल गए थे। फिर कहता है यदि छूट बीस परसेंट बढ़ाकर कर दी जाए, तो यानी छूट जब दे रहे हो तो बेटा इसी पर दोगे, कभी भी जो छूट होगी वो एमआरपी पर होगी, ठीक है बच्चों, एमआरपी पर ही होगी जो भी छूट होगी। क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत बच्चा नहीं है, ठीक है। नब्बे समझ नहीं आया बेटा, खुद तो पढ़ो। सौ रुपए एमआरपी, दस परसेंट की छूट दी जाए तो दस परसेंट की छूट देंगे सौ पे तो कितना आएगा, नब्बे। अब आप बताओ पांच कहां से आया? बेटा आप सुने करो, खरीद प-, पिछहत्तर की है, बेचा अस्सी में, तो कितने रुपए का लाभ होगा? पांच का। लाभ परसेंट आप समझते नहीं हो क्या? लाभ परसेंट लाभ कितने का? पांच का, बटे सीपी गुणा सौ। अब एक कह रहा अस्सी समझ नहीं आया, बेटा अस्सी तो मैंने अभी दो बार बता दिया कि सौ रुपए की चीज है, इस पर अब हमें छूट बढ़ाकर बीस परसेंट करनी है। अगर एमआरपी सौ है, इस पर बीस परसेंट छूट करूं तो अस्सी रुपए हो जाएगा, हो जाएगा ना? खुद देखो ना, खुद बोल रहा है, ये सेकंड कंडीशन है कि यदि छूट को बीस परसेंट कर दे तो छूट कभी भी जो होगी बच्चा, वो जो छूट होगी वो हमेशा एमआरपी पर होगी, वो हमेशा एमआरपी पर होगी, ठीक है।
चलिए क्लियर आ गया सबको समझ, बहुत बढ़िया। सौ कौन सा बेटा, सौ कौन, ये तो माना है, माना, लेट, जो भी सौ चीज दिख रही है आपको समझ लो वो माननी पड़ेगी हमें। भाई कुछ तो संख्या चाहिए ना सवाल करने को, वो हमने मान ली अपने पास से। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ो, एक और सवाल लेते हैं। एक और देखिए, ये भी जबरदस्त क्वेश्चन है। ठीक है, और बताओ, ऐसे ही डाउट पूछे करो कि ये चीज समझ नहीं आया, ये नहीं आया, तो बहुत बढ़िया। अस्सी भी आ गया <laughs> बहुत बढ़िया, चलो चलो बहुत बढ़िया आ गया ना। नब्बे कहां से आया बेटा? मैंने दो बार जवाब दे दिया, दो बार जवाब दे दिया, नब्बे कहां से आया? चलो आ जाओ। एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य का दो बटे तीन पर बेचने से दस परसेंट की हानि होती है। चलो देखो बच्चों, वैसे तो आप जितने क्वेश्चन मुझसे करते हो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आप ना कभी भी ऑफलाइन में भी इतने डाउट्स नहीं क्लियर कर पाते होगे अपने, जितने मैं आपके ऑनलाइन बैठकर कर रहा हूं, आपकी बिना शिकल देखे कर रहा हूं। ठीक है, और क्योंकि यहां आप खुल के पूछते हो, क्योंकि यहां आपकी शक्ल नहीं जा रही मास्टर के सामने, यहां बस एक लिख के जा रहा है और कुछ नहीं। ठीक है बच्चों, तो यहां खुल के पूछते हो और वास्तव में ये डाउट सारे मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं कि आप ऑफलाइन में पूछ ही नहीं पाओगे, मास्टर जबकि वहां सामने खड़ा होता है। ठीक है, चलिए, तो एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य के दो बटे तीन में बेचने से दस परसेंट की हानि होती है। बेटा अंकित मूल्य हमें नहीं पता, यहां कुछ भी मूल्य नहीं पचा, पता। यदि कोई सा एक पता होता है हम सवाल बहुत आराम से कर लेते हैं। तो भाई यहां नहीं पता तो आप मान लो, क्या दिक्कत है। अब अंकित मूल्य कितना माने बच्चों, ध्यान से सुनना कि अंकित मूल्य कितना माने। बेटा अगर मैंने यहां सौ माना अंकित मूल्य, तो उसका दो बटे तीन पे बेचूंगा तो तीन से एक कटेगा नहीं। जब हमें मानना ही है तो जरूरी थोड़ी है कि हम सौ ही माने हर बार। तो ऐसा मान लो जो इससे कट जाए, तो भैया एक सौ बीस मान लो, नब्बे मान लो, कुछ भी मान लो जो तीन से कट जाए। भैया नहीं, ये तीन दिक्कत करता रहेगा। इसलिए कह रहा हूं कि माना एमआरपी इस बार सौ ना मान के, ताकि दो बटे तीन निकाल सकूं उसका, तो मैं नब्बे मान लेता हूं। आपके एक सौ बीस मान लो, एक सौ बीस मान लूंगा, आपके साठ मान लो, साठ मान लूंगा, जो मन करे वो मान लो। ठीक है, जो मन करे बच्चों मान लो। हर बच्चे को ये बातें समझ नहीं आती, पर अगर आपको आ भी रही है तो बहुत बड़ी बात है। डेढ़ सौ माना, चलो बच्चों लो आपकी इच्छा पूरी कर देता हूं, लो डेढ़ सौ ही मान लेता हूं। और बताओ कोई सेवा, डेढ़ सौ मान लिया, निन्यानवे बेटा जीरो वाला मान लो, नहीं और डिफिकल्ट करते जाओगे। चलो बच्चों, तो अब अगर मैं देखूं कि Ankit मूल्य के दो बटे तीन में बेचने से, तो भाई इसके दो बटे तीन में बेचने से तो सेलिंग प्राइस क्या होगा बच्चों, डेढ़ सौ का दो बटे तीन में बेचना है, तो भाई मैं इसमें तीन से भाग दूं तो ये सौ रुपए में बेचना पड़ेगा। क्या सौ रुपए में बेचना पड़ेगा? सेलिंग प्राइस सौ रुपया है बच्चों, ठीक है। तो दस परसेंट की हानि होती है भैया, सौ डेढ़ सौ रुपए की चीज को दो बटे तीन में बेचने पर यानी सौ रुपया आता है। अब सौ रुपए में बेचने से बच्चा दस परसेंट हानि हो रही है, दस परसेंट हानि हो रही है। अरे भाई सुनो तो सही, दस परसेंट हानि हो रही है तो सीपी बड़ा होगा या छोटा होगा बताओ खुद। भाई सीपी तो बड़ा होता है हानि में, तो जो सेलिंग प्राइस है ना आपका, और हानि को हम क्या लिखते हैं, सौ नब्बे लिखते हैं बच्चों। अब आप कह रहे हो कर सर सीपी बड़ा होगा तो बड़ा होगा तो गुणा ज्यादा की करनी पड़ेगी बच्चे, भाग कम का करना पड़ेगा। ऐसे ही करेंगे कि नहीं? बिल्कुल ऐसे ही होगा बच्चों, इसके अलावा कुछ और हो ही नहीं सकता। तो एक हजार बटे नौ ये मेरा सीपी आ गया बच्चों। अगर ये तीनों चीज मिल गई समझ लो सवाल नब्बे परसेंट खत्म हो गया। नब्बे क्या, मैं तो पिचानवे मानता हूं, पिचानवे परसेंट सवाल खत्म है अगर ये तीनों चीज मिल गई। अब क्या कहता है, यदि उस वस्तु को उसके Ankit मूल्य पर बेचा जाए, यदि उस वस्तु को उसके Ankit मूल्य पर बेचा जाए, अब Ankit मूल्य तो बच्चा डेढ़ सौ है, यानी अगर आपका सीपी ये है, लागत ये है, खरीद ये है और इसको वापस से इतने में बेचना है तो भाई लाभ क्या होगा? बहुत ही जबरदस्त काम कर दिया रे। और भाई लाभ बताओ कैसे निकालते हैं, लाभ क्या होगा, लाभ परसेंट क्या होगा? तो लाभ रुपए में भाई इस बार ना इतने में खरीदा है, कह रहा है Ankit मूल्य में ही बेच डालो, खुद कह रहा है सवाल इतने में बेचना है, तो profit देखो बच्चों, ओहो ये तो पूरा भी नहीं कट रहा। अगर बच्चों ये एक सौ दस होता मैं कहता चालीस रुपए का profit, एक सौ बीस होता मैं कहता तीस रुपए का profit. तो भाई अब कैसे निकालूं, तो अब इसमें से इसको घटाना ही होगा ना बच्चों, तो घटाइए। तो ऊपर मैं क्या करूंगा बेटा, लाभ देखना है तो पहले तो ये करूंगा मैं, ये करूंगा कि नहीं, लाभ रुपए में अपॉन सीपी एक हजार बटे नौ इंटू हंड्रेड, ये ही आएगा कि नहीं। बस इतनी सी बात को हाँ कर दो जी, ये बात समझ में आ गई। अगर ये आ गई, सवाल खत्म कर दिया बच्चों हमने। देखो कैसे, ये पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस, तेरह सौ पचास में से हजार गया, तीन सौ पचास बटे नौ, ऊपर तो ये बचेगा बेटा, घटाने पे देख लेना आप। और ये एक हजार बटे नौ, एक हजार बटे नौ गुणा सौ, बेटा नौ से नौ कट जाता है ऐसे, दो से दूसरे और चौथे बटे के एक से हो तो तीन जीरो है ऊपर, दो एरी एक एरी, सीधा सीधा पैंतीस परसेंट प्रॉफिट आ रहा, ये आ रहा, ये आ रहा बच्चा उत्तर। कितना बढ़िया सवाल है, है ना बच्चों, कितने आसानी से आपको समझ आ गया। ये डेढ़ सौ ही क्यों माना, इसका जवाब खूब खुल के दिया मैंने कि सौ क्यों नहीं माना, इस बार खूब खुल के दिया। आप चाहो तो सौ किसी को भी सौ भी मान सकते हो, लेकिन दिक्कत आएगी कैलकुलेशन में, ठीक है, आ जाएगा सौ से भी। दो बटे तीन क्या है बेटा Ankit, एक सवाल कह रहा है मैंने अपने पास से नहीं किया, एक सौ बीस से करो, आप कर लो ना बच्चों, क्या दिक्कत है, एक सौ बीस से कर लो, ठीक है। चलिए साढ़े तीन सौ कैसे आया, कौन सा साढ़े तीन सौ आया है भाई? अरे ये घटा के आया यार, घटा लो ना भाई, ये तो आपको यार आना चाहिए इतना तो काम। एक हजार बटे नौ कैसे घटाते हैं डेढ़ सौ में से भाई, इसमें से कैसे घटाओगे, नौ लघुत्तम लिया। अब मैं क्या करूंगा, एक निम्मा नौ, नौ की पंद्रह, डेढ़ सौ में गुणा तेरह सौ पचास माइनस एक हजार, ये आया साढ़े तीन सौ, ऐसे आया साढ़े तीन सौ बटे नौ, साढ़े तीन सौ बटे नौ ऐसे आया बच्चों, ठीक है। चलिए और बताओ क्या करूं, प्रॉफिट से एक बार और बता दो, प्रॉफिट से फिर बताता हूं बच्चों, फिर से सुन लीजिए, यहां से मैं फिर से एक बार शुरू से ही पूरा बता देता हूं, क्योंकि किसी बच्चे को समस्या नहीं रहनी चाहिए। एक वस्तु को उसके Ankit मूल्य के दो बटे तीन पर बेचने पर, बेटा Ankit मूल्य आप अपनी मर्जी से खुल के कुछ भी मान सकते हो। अगर मैं सौ मानता हर बार की तरह, तो उसका दो बटे तीन पर जब बेचूंगा ना, तो सौ का दो बटे तीन कटेगा नहीं बच्चा। जब नहीं कटेगा तो ये शुरू में ही पॉइंट में आ जाएगा, बड़ी दिक्कत होगी बच्चों, है ना। इसलिए मैं कहता हूं कि ऐसा मान लो जो दो बटे तीन जिसका निकल जाता हो, आप चाहो नब्बे मान लो, आप चाहो एक सौ बीस मान लो, आप चाहो डेढ़ सौ मान लो, ठीक है बच्चों। इसलिए मैंने डेढ़, डेढ़ सौ में एक सौ बीस मान रहा था या नब्बे मान रहा था, बच्चे ने कही डेढ़ सौ, मैंने डेढ़ सौ ले लिया, ठीक है बच्चों, कुछ भी ले सकते हो। तो डेढ़ सौ गुणा दो बटे तीन, ये पचास, ये सौ आ गया, सेलिंग प्राइस बेटा सौ आया। अब न्यू कह रहा है कि इतने में बेचने से, जो भी सेलिंग प्राइस है उसमें बेचने से दस परसेंट की प्रॉफिट हुआ, दस परसेंट सॉरी दस परसेंट की हानि हुई। तो हानि हुई तो हानि को तो हम सौ नब्बे लिखते हैं। बेटा आप खुद बताओ, सौ में बेचने से अगर हानि हो रही है तो खरीद सौ से ज्यादा रही होगी। बेटा कभी भी हानि में खरीद ज्यादा होती है, तो इसलिए मैंने बोला कि भैया सौ गुना इसको बड़ा करो खरीद को, तो सौ की गुणा करी नब्बे का भाग दिया। कम ज्यादा वाली बात जिसको समझ नहीं आती फिर से देख लो।
कि इस बार खुद बताओ भाई हानि हुई है तो याद मैंने इतनी बार बताया हानि में हमेशा सीपी बड़ा होगा तभी हानि होती है, क्योंकि अगर मैंने इसको 50 में बेच दिया, मैं खरीद के 60 में लाया था तो नुकसान अपने आप होगा कि नहीं, क्योंकि हाँ खरीद बड़ी है। अगर मैं इसे 40 में खरीद के लाया और 50 में बेच डाला तो भैया लाभ ही लाभ है। हानि तो सिर्फ तभी होती है जब खरीद बड़ी हो, तो इसलिए मैंने खरीद को बड़ा करना चाहा इन दोनों की हेल्प से। तो इनमें गुणा बड़े की करनी पड़ेगी, भाग छोटे का, तभी बड़ा आता है। तो बच्चा एक हजार बटे नौ हमारा सीपी आ गया। क्लियर है बच्चों, एक हजार बटे नौ सीपी आ गया इसको करने से। अब न्यू कह रहा है, अब यहां से सवाल की सूरत बदलता है कि यदि उस वस्तु को Ankit मूल्य पर ही बेचा जाए, यानी पूरा डेढ़ सौ में ही बेचा जाए, इस वस्तु को जिसका सीपी ये है इसको इतने में बेचा जाए, तो भैया सीपी से देखेंगे कितना लाभ हुआ। लाभ हमेशा सीपी से देखा जाता है, और इतने में बेचना है तो ये सेलिंग हो गया। तो कितने में खरीदा, कितने में बेचना है, तो इतने में बेचना है। तो देखो कितने का डिफरेंस हुआ, कितने रुपए का लाभ हुआ। डिफरेंस ऐसे देखते लाभ रुपए में अपॉन सीपी, सीपी ये रहा और गुणा सौ, इन दोनों को माइनस वो करके सिखाया मैंने, साढ़े तीन सौ बटे नौ, इनको माइनस करूं अपॉन हजार बटे नौ गुणा सौ, काटा पीटा पैंतीस परसेंट उत्तर। बेटा ये सब मैंने आपको समझा दिया है बहुत ही अच्छे से। आगे बढ़ूं बच्चों पच्चीसवें सवाल पर। इतने गहराई से और इतने आसान से कैसे कोई नहीं समझा पाएगा बच्चों आपको, ठीक है। चलिए, किसी घड़ी के Ankit मूल्य पर दस परसेंट की छूट देने के बाद घड़ी का मूल्य एक हजार अस्सी रुपए है। बच्चों ध्यान देना कि Ankit मूल्य पर दस परसेंट छूट देने के बाद घड़ी का मूल्य एक हजार अस्सी रुपए आया। तो भैया ये छूट के बाद ये तो सेलिंग प्राइस हुआ, छूट के बाद जो मूल्य होता है वो सेलिंग प्राइस होता है। तो भैया एमआरपी तो बड़ा होता है, एमआरपी लाना पड़ेगा। छूट कितनी दी थी, सौ नब्बे की, तो अगर आप चाहो तो एमआरपी कैसे लाया जा सकता है, क्या जरूरत है हमें एमआरपी लाने की? भैया एमआरपी लाने की कोई जरूरत पड़ेगी? हाँ, कह रहा यदि छूट न दी जाती तो वो तो फिर एमआरपी देखना पड़ेगा ना बच्चों कितना था। तो पहले एमआरपी ही देख लेता हूं कि भाई अगर एक हजार अस्सी छूट के बाद है तो छूट से पहले कितना होगा, तो ज्यादा रहा होगा। खुद बताओ, कोई चीज छूट के बाद मिली हमें तो छूट से पहले तो बड़ी होगी। मान लीजिए कोई बुक है वो हमें छूट के बाद मिली, आज ही आई मेरे हाथ में, ये छूट के बाद हमें मिली कि यार ये तीन सौ रुपया की मिल गई छूट के बाद, इसका मतलब ये एमआरपी तो इसका बड़ा रहा होगा बच्चों, बड़ा रहा होगा कि नहीं, खुद बताओ।
ठीक है, बड़ा रहा होगा तो वही मैं कह रहा हूं, बड़ा रहा होगा तो बड़े की गुणा एमआरपी प्रिंट रेट तो ज्यादा ही रहता है ना बच्चों। चलो मैंने देखा बारह निम्मा एक सौ, बारह सौ रुपए रहा होगा सर, बारह सौ रुपए इसका एमआरपी रहा होगा पक्का। इतनी बात समझ में आ गई या नहीं? अब क्या कह रहा है, यदि छूट न दी जाए, छूट न दी जाए तो फिर तो बारह सौ रुपया डल रहा उस पे, डल रहा है कि नहीं भाई, इस पे ही बेचनी है फिर तो, और उसका बारह पर, बीस परसेंट लाभ होता, छूट न दी जाती, यानी इसका मतलब है अगर बारह सौ में बेचने से, बारह सौ में बेचने से कहां बोला उसने, कह रहा छूट न दी जाती, तो छूट न दी जाती तो पूरी बारह सौ में ही बेचता, बारह सौ में बेचने से बीस परसेंट लाभ होता। कह रहा अगर छूट न दी जाती तो इतना प्रॉफिट होना था, तो भैया सीपी कितना होता, क्योंकि बारह सौ में बीस परसेंट लाभ है तो लाभ को सौ एक सौ बीस करूंगा। भैया अब मुझे बस इतनी सी बात बता दो कि ये कितना सीपी आएगा, कम आएगा ना बच्चों, क्योंकि इसमें बीस परसेंट लाभ है, तो भाई कितना कम करूं, सौ बटे एक सौ बीस, बस इतना कर सकता हूं, और क्या कर सकता हूं। बारह से दस बार एक हजार रुपया साफ साफ आपका उत्तर आएगा बच्चों, एक हजार रुपया साफ साफ। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया ना, बहुत आसान बताया है। एक बार बच्चों सारी बातों को सुनोगे ना कि ये ऐसे क्यों, ऐसे क्यों, मैं हर बात का जवाब आपको देता जा रहा हूं बच्चों। लास्ट सवाल है पूरे बट्टे का, पूरे labh hani का, आज का, सबका ये लास्ट सवाल है। मैंने बहुत सारे सवाल आपको Discount में करा दिए हैं, अब मुझे नहीं लगता कोई सवाल आपका छूटना चाहिए, बहुत ही आसानी से बताया है। चलिए ठीक है बच्चों, तो हाँ बेटा नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया था, मैंने शायद बीस या इक्कीस में ही जवाब दे दिया था कि इक्कीस तारीख से नौ जुलाई के बीच में, इक्कीस जून से नौ जुलाई के बीच में ये ऑफिशियली फोन पे जवाब है बच्चे को, आप में से किसी बच्चे को, ठीक है। एसएससी हेड ऑफिस एनडब्ल्यूआर ने दिया है। एक एक बात का प्रूफ बताता हूं बच्चों आपको। तो ये नौ जुलाई तक हम, उन्होंने बोला है कि वैकेंसीज आ जाएंगी। पहले इस बच्चे को उन्होंने ऑफिशियली जवाब देने से मना कर दिया था, फिर उसने बार-बार बोला, रिक्वेस्ट की कि जी मेरी ओवर एज हो जाएगी, इसके बाद अगर मैं एक आध महीना और वेट करता हूं तो मैं ओवर एज में चला जाऊंगा, तो सर मुझे प्लीज बता दीजिए, नहीं तो मेरा कोई फायदा नहीं, मैं तैयारी करूं या ना करूं। तो उन्होंने एक आइडिया दिया था कि इस दौरान आ जाएगी, हो सकता है सत्ताईस अट्ठाईस में आए, हो सकता है हो सकता है एक दो तीन चार में आए, वो नहीं पता कितने में आएगी, पर 9 जुलाई तक आ जाएगी अगर हालात सामान्य रहे तो। हालात तो बच्चे बिल्कुल सामान्य हैं, तो अब तो उनकी तरफ से तो जब ये ही दिया गया है तो बच्चों फिर तो मैं हमें मान लेना चाहिए कि इस दौरान निन्यानवे परसेंट चांस भी है और बच्चों कोई रुकावट भी नहीं है भर्ती पर, और वो कई बार बयान भी आ चुके हैं अखबारों में, आपको भी पता है। तो भाई पूरा पूरा चांस है और सही सटीक बात थी बच्चे की, फिर तो इसका मतलब निकलेंगी निकलेंगी, ठीक है। अगर फिर भी वो नहीं जगते हैं तो बच्चों आप प्लीज तैयार रहना, 10 जुलाई 10 बजे हम लोग ट्विटर अभियान छेड़ रहे होंगे, ट्विटर बहुत बड़ा महाअभियान छेड़ रहे होंगे, और आप सब लोगों में से अगर 10,000 बच्चे भी साथ आ गए जो पाँच पाँच सौ ट्वीट कर सकते हैं, तो बच्चों 10,000 बच्चे हिला देंगे, मैं बता रहा हूं। 10,000 बच्चे अलग-अलग स्टेट से मुझे मिल गए, नंबर 1 पे ट्रेंड करा देंगे इंडिया में, और नंबर 1 पे ट्रेंड करने पर इतना तो पता लग जाएगा कि इस भर्ती का बच्चा अनपढ़ नहीं है जिसको आप इग्नोर कर रहे हो। ये बच्चा 10वीं पास हो सकता है लेकिन जागरूक है, क्योंकि 10वीं पास को वो इग्नोर करते हैं, बड़े एग्जाम्स को डरते हैं कि बच्चे मामला ऊपर तक उठा देते हैं सीजीएल वाले बच्चों से जैसे, ठीक है। लेकिन इसके लिए भी आपको दिखा देना है कि हम लोगों में भी उतनी ताकत है, उतनी एकता है, उतने ही समझदार हैं, उतने ही जागरूक हैं, उतने ही बड़े बेरोजगार हैं हम। और बच्चों निश्चित रूप से पूरी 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 कोशिश करना, हर बच्चे को लेकर के आना इस ट्विटर महाअभियान में। वैसे तो 99% चांस है कि 9 जुलाई तक आ जाएंगी, लेकिन 10 जुलाई 10 बजे सिर्फ हम होंगे और सिर्फ हम ही होंगे बच्चों। इसके अलावा, इसके अलावा आप जितना भी प्रचार कर सकते हो कि 10 जुलाई को वैकेंसी का कुछ ना कुछ तो चाहिए। अगर 9 जुलाई तक कुछ नहीं आया तो 10 जुलाई हमारा है। दिखाएंगे हम कि हम जीडी नहीं, हम बेरोजगार हैं। हम सिर्फ एसएससी जीडी के 10वीं पास नहीं हैं, हम बेरोजगार हैं, हम एक हैं। और बच्चों जब एकता भिड़ती है ना, एकता भिड़ती है तो सारे के सारे को लपेटती है, इतना उनको भी पता है। चलिए ठीक है बच्चों, तो जीडी के लिए बच्चों मैं इतना आप लोगों के लिए कर सकता हूं, क्योंकि अब ऐसा तो है नहीं कि एसएससी हेड ऑफिस से वैकेंसी उठाऊं, लो जी, ऐसे तो होगा नहीं बच्चों, ठीक है। तो वैकेंसी आए उसके लिए पूरी पूरी कोशिश बच्चों करेंगे, ठीक है बेटा। एग्जाम का वो खुद नोटिफिकेशन जारी करेंगे, नोटिफिकेशन में शायद डेट मिल जाएगी तो बेहतर होगा। चलो पर ट्विटर का जोर दो, अभी और कुछ मत करो। और जो बच्चे ओवर एज रहे, तो बच्चों अगर हमारा ट्विटर अभियान सफल रहा, तो जो बच्चे ओवर एज हो गए हैं मार्च की वजह से, जो मार्च में नोटिफिकेशन आना था, फिर कोरोना की दूसरी लहर ने ये यहां तक पहुंचा दिया, तो बच्चों उसमें ना हमारी गलती नहीं है, तो उसके बाद उसका अभियान जारी करेंगे। लेकिन फिलहाल सब लोग इकट्ठा आ जाओ, सब लोग इकट्ठा आ जाओ बच्चों, फिर तो हिला देंगे, ठीक है। चलिए, अगस्त में नहीं होगा, सौ प्रतिशत बेटा अगस्त में एग्जाम नहीं होगा, अगस्त में नहीं होगा, नहीं होगा, लिख के दे रहा हूं, लिख के दे रहा हूं, लिख के, अगस्त में नहीं होगा, लिख कर ले लो, Ankit भाटी का साइन ये ले लो, ये लो, हो गया भाई। चलिए नहीं है। अब ये लास्ट क्वेश्चन देख लो, बहुत बातें हो गई, जरूरी है बच्चों आपके मोटिवेशन के लिए ये बातें भी, है ना। चलिए, किसी वस्तु के Ankit मूल्य पर बीस परसेंट छूट देने से इसका विक्रय मूल्य चौबीस रुपए हो जाता है। बेटा छूट देने से ये हुआ है बीस परसेंट की, तो एमआरपी क्या रहा होगा? छूट से पहला मूल्य एमआरपी होता है, एमआरपी ज्यादा रहा होगा क्योंकि बीस परसेंट छूट दी है, सौ अस्सी किया है, तो भाई सौ बटे अस्सी एमआरपी तो ये रहा होगा। सर इसकी जरूरत है क्या? भाई हो सकता है जरूरत पड़ जाए, निकाल के तो रख लो। एमआरपी तीस रुपया है, तीस रुपया पे बीस परसेंट की छूट दो, चौबीस आएगा, देख लो आप करके। अब कह रहा है Ankit मूल्य पर तीस परसेंट की छूट दें, यानी एमआरपी पर तीस परसेंट की छूट दें, तीस रुपया की चीज पे तीस परसेंट की छूट, तो बेटा सत्तर बटे सौ की मिलेगी। अरे तीस की छूट है तो सौ की चीज सत्तर हो गई ना, तो सत्तर बटे सौ छूट मिलेगी, तो ये सेकंड सेलिंग प्राइस आ जाएगा, यानी इक्कीस रुपया ये हमारा सेलिंग प्राइस होगा। अगर छूट दी है तो, तो इसका विक्रय मूल्य यही तो पूछा है बच्चों, तो कितना होगा? अगर तीस पे तीस परसेंट छूट दे तो कितना मूल्य आएगा? कितना आसान, घना आसान है रे। चलो बच्चों, तो कुल मिलाकर के बच्चों बहुत ही बढ़िया, बहुत ही जबरदस्त रहा आज का सेशन। बहुत उम्मीदें हैं कि आप ये शेयर वेयर तो जरूर करते होंगे, लेकिन कुछ शेयर हो या ना हो, ट्विटर अभियान की ये वीडियो मैं छोटी सी अलग क्लिप निकलवा लूंगा, उसको जरूर शेयर करना बच्चों। Ankit भाटी व्लॉग्स चैनल पे वो मिल जाएगी। ठीक है बच्चों, ओके, बाय बाय।